नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। संस्कृति आईएएस के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं सरकारी योजनाएं एवं कार्यक्रम के अंतर्गत जिस योजना की हम बात करने वाले हैं वो है Subhadra Yojana. काफ़ी चर्चा में रहने वाली योजना है। इसके बारे में हम देखेंगे कि आखिर योजना की विशेषताएं क्या हैं, इससे कौन लाभान्वित हो सकता है, कौन इसके लिए पात्र है और कौन इसके लिए पात्र नहीं है। ये सारे मुद्दे हैं जिन पर हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले बात करें तो ये चर्चा में क्यों है, तो हाल ही में उड़ीसा के मुख्यमंत्री जो मोहन चरण माझी हैं, इन्होंने Subhadra Yojana को मंजूरी प्रदान कर दी। तब से ये योजना काफ़ी चर्चाओं में बनी हुई है। अब महत्वपूर्ण प्रश्न ये उठता है कि आखिर Subhadra Yojana को लॉन्च करने के पीछे, इस घोषणा के पीछे आखिर उद्देश्य क्या है। तो इस योजना का जो लक्ष्य है वो एक करोड़ से अधिक महिलाओं को सशक्त बनाना, वुमेन एम्पावरमेंट के दृष्टिकोण से ये योजना काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस योजना के अंतर्गत महिलाओं को पाँच हज़ार रुपये की दो किस्तों में कुल दस हज़ार रुपये प्रति वर्ष का भुगतान किया जाएगा। आप समझ सकते हैं कि विमेन एम्पावरमेंट के अंतर्गत जो आर्थिक स्थिति है एक वो महत्वपूर्ण मुद्दा है और उसी को ध्यान में रखते हुए इस योजना के तहत इसकी घोषणा की गई है। अब बात कर लेते हैं कि जो Subhadra Yojana है आखिर इसके लिए पात्र कौन है। अगर बात करें इस योजना में पात्रता की, तो इस योजना के तहत 21 वर्ष से लेकर कितना, 21 वर्ष से लेकर 60 वर्ष तक, 21 से लेकर 60 इयर्स के बीच की आयु की जितनी महिलाएं हैं वो सभी इस Subhadra Yojana के लिए पात्र हैं। तो ये महत्वपूर्ण है। अब इसमें ये भी हो सकता है हमें जानकारी के तौर पे कि Subhadra Yojana का लाभ किन महिलाओं को नहीं मिल सकता है, ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो देखिए, वित्तीय रूप से जो भी महिला मजबूत है, सरकारी नौकरी धारक है, आयकर दाता है, किसी भी सरकारी योजना के तहत उसे पंद्रह सौ रुपये या उससे अधिक मासिक या फिर अठारह हज़ार रुपये या उससे अधिक की सहायता प्राप्त करने वाले जो लोग हैं वो लोग सुभद्रा सहायता प्राप्त करने के पात्र नहीं होंगे। ये एक महत्वपूर्ण बात की गई है। इसमें अगर बात करें कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी उठता है कि जो एलिजिबल महिलाएं हैं, जो पात्र महिलाएं हैं, आखिर उनको इस योजना से क्या लाभ होगा, ये एक महत्वपूर्ण बात है। तो देखिए, तो इस Subhadra Yojana के तहत ऐसे पात्र महिलाओं को पाँच साल तक प्रत्येक महिला के लिए क्या है कि लगभग पचास हजार रुपये प्रदान किए जाएंगे। यानी लाभार्थियों को इस Subhadra योजना के तहत क्या है कि एक डेबिट कार्ड भी जारी किया जाएगा। इस योजना से मिलने वाली जो राशि है उसका सीधा महिलाओं के आधार लिंक बैंक खाते से वो मनी ट्रांसफ़र की जाएगी। इसके अलावा महिलाओं को सुभद्रा जो डेबिट कार्ड दिया जाएगा वो एक महत्वपूर्ण इस योजना का पहलू है। इसमें अगर बात करें इस योजना में तो ग्राम जो पंचायत है, जो शहरी निकाय हैं, उसमें सबसे ज़्यादा डिजिटल ट्रांजैक्शन करने वाली महिलाओं को पाँच सौ रुपये अतिरिक्त इस subhadra yojana के तहत लाभ प्रदान किया जाएगा। ये महत्वपूर्ण बात कही गई है इसमें। इसके अलावा अगर हम बात करें तो योजना के तहत प्रत्येक ग्राम पंचायत और शहरी स्थानीय निकाय में अधिकतम डिजिटल लेन देन वाली सौ लाभार्थियों को भी उनका पहचान किया जाएगा। उन्हें अतिरिक्त प्रोत्साहन के रूप में भी पाँच सौ रुपये प्रदान किए जाएंगे। इस योजना में ये बात कही गई है। तो ये योजना थी, छोटी सी योजना थी, उसकी मूल बातों को हमने देख लिया। अब इसी पर एक प्रश्न की चर्चा कर लेते हैं। प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने subhadra yojana की शुरुआत की थी? उत्तर प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड और उड़ीसा। तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर subhadra yojana क्या है, ये कहाँ की सरकार ने इसे प्रारंभ किया है और किस उद्देश्य से इसे प्रारंभ किया गया है, इसके लिए पात्र कौन है और कौन इसके लिए पात्र नहीं है, इसका लाभ किसे मिलेगा, कितना मिलेगा, ये सारे मुद्दे थे, ये पहलू थे जिन पर हमने चर्चा की। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नई योजना के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।